Hello friends and welcome to Reviewmaza another episode. और आज हम लोग रिव्यू करने वाले हैं pp spun, जो नाम से आता है food grade genuine RO components, and ये है basically food grade PP polypropylene housing के अंदर यूज़ करने वाले, पीपी हाउसिंग में यूज़ होने वाला pp spun filter. तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम इसको हम लोग रिव्यू करते हैं, देखते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा है, क्वालिटी कैसी है एंड डिटेल में जानेंगे इसके बारे में, क्योंकि बहुत दिनों से हमने रिव्यू में एक spun filter को रिव्यू नहीं किया है। तो let's get started. तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं कि इसका विथ पैकेट वेट कितना है। अराउंड 114 ग्राम का है विथ पैकेट। और पैकेट को अगर हम लोग देखते हैं तो इसके ऊपर MRP दी गई है 500 रुपया और यहाँ पे लिखा हुआ है designed and engineered in India, technology from USA। यहाँ पे अच्छी बात है कि MRP दी गई है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। और कोई जेन्युइन ऐसा ब्रांड नेम यहाँ पे नहीं है, फूड ग्रेड ज़रूर मेंशन किया गया है। और चलिए इसको ओपन करके देखते हैं कि अंदर से कैसा है। तो इसको हम लोग कट कर लेते हैं, ओके। और पैकेजिंग की बात करें तो पैकेजिंग काफ़ी हैवी है इसकी, काफ़ी अच्छी है। और इसकी जो यूनिक बात मैं आपको बता दूं, ये ऊपर से जो टेक्सचर दिया गया है ये काफ़ी अच्छी चीज़ है फॉर pp spun. इससे क्या होता है, फिल्ट्रेशन की जो लाइफ है ना वो एक्सटेंड हो जाती है, because मट्टी जो है जो चिपकती है पूरी तरह से लेयर नहीं बनता है इसके ऊपर जल्दी से, because of this texture. और फूड ग्रेड मटेरियल कहा गया है, पॉलीप्रोपीन का जो पीपी food grade spun कहा गया है। सो ऐसे डायरेक्ट वजन अगर देखते हैं तो 104 ग्राम, 102, 104 ग्राम का है, तो ये मीडियम वेट में माना जाएगा। 104 gram is 102 gram, it is medium weight. So as such तो अगर हम लोग इसको दबा के भी देखें तो ये सॉफ्ट है, तो ये अच्छी बात है। सॉफ्ट है तो यानी कि जल्दी ब्लॉक नहीं होगा। हार्ड अगर होगा तो पानी जल्दी उसमें से जाता नहीं है, जल्दी ब्लॉक हो जाता है मटेरियल। और कोई स्मेल नहीं है। और थ्रेड्स कुछ अगर हम लोग इसको तोड़ के देखें तो ये टूट रहा है, तो ये लेयर्स में है बेसिकली। ब्लोन पीपी ब्लोन जो है वो नहीं है, तो ये एक और अच्छी बात है। तो इसमें से पानी जो है वो जल्दी, जहाँ पे प्रेशर कम है वहाँ पे ये इस्तेमाल करेंगे तो पानी आपका जल्दी फ्लो होगा, यानी कि कभी कभी हमको ये प्रॉब्लम आता है pp लगाने के बाद में कि पानी जो है वो जल्दी फ्लो नहीं होता है, जल्दी ब्लॉक हो जाता है। तो ये केस में वो जल्दी ब्लॉक नहीं होगा because ये काफ़ी सॉफ्ट है, because of this texture कि ये आराम से टूट रहा है। आप देखिए ये इतना लूज़ है कि ये आराम से टूट रहा है। तो अगर आप जानते हैं कि ये अच्छी बात है या अच्छी बात नहीं है तो प्लीज़ मुझे आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये अच्छी बात है या अच्छी बात नहीं है, ऐसा टूटना चाहिए या नहीं टूटना चाहिए। जितने भी एक्सपर्ट लोग अब ये देख रहे हैं तो ज़रा हमको बताइएगा कि ऐसा टूटना सही रहेगा कि नहीं रहेगा। प्लीज़ आप कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार कर रहा हूँ और वेट कर रहा हूँ। तो ये कुछ इस प्रकार है, क्रैक ज़्यादा प्रेस करेंगे तो हो रहा है। तो ये सॉफ्ट है, काफ़ी सॉफ्ट है, मटेरियल बहुत सॉफ्ट है। तो देखते हैं हम लोग दूसरा स्पन कोई मेरे पास होगा तो उसको हम लोग देखते हैं ऐसा होता है क्या। तो ये मेरे पास कैमफ्लो का पुराना है स्पन, तो ओरिजिनल जेन्युइन कैमफ्लो का है, मैंने इसे संभाल के रखा था। तो आप अगर देखेंगे तो इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। तो ये ओरिजिनल अभी बहुत मुश्किल से मिलता है। तो आप देखेंगे तो ये ऐसा लेयर्स में आराम से खुल जाता है। तो ये खुलना जो है बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। This is a genuine Chemflo spun. जितना इजीली ये खुलेगा उतना इजीली पानी इसके अंदर से पास ऑन होता है, और जितना सॉफ्ट होगा मटेरियल उतना अच्छा होता है। जितना हार्ड होगा ये उतना रिजिड होता है और मतलब पानी जो है इसमें से जल्दी से जाता नहीं है। तो जी हाँ दोस्तों, ये था आज का special video dedicated to this new spun filter, जो मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा है। जहाँ पे भी आप इस्तेमाल करेंगे, जो जनरल हम लोग यूज़ करते हैं उसके लिए ये काफ़ी बढ़िया है। और मटेरियल की बात करें तो सेम कैमफ्लो का जो मटेरियल है वही इस समय। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि हमने देखा कि इसका जो इनर मटेरियल है वो काफ़ी सॉफ्ट है। तो मेरे ख्याल से जहाँ पे हम लोग इसे इस्तेमाल करेंगे वहाँ पे आपको अच्छा फ्लो आएगा और ये अच्छा खासा सैंड को जो है रोकने में काफ़ी हद तक कामयाब रहेगा। तो दोस्तों मेरी तरफ से इसके लिए एक थम्स अप है। अगर आपको पसंद आया होगा तो एक थम्स अप आप भी दे दीजिएगा। अगर आपको चाहिए होगा प्राइसिंग के बारे में डिटेल चाहिए होगी तो नीचे व्हाट्सएप पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको मैं सारी डिटेल्स वहाँ पे दे दूंगा। Thanks for watching, take care, bye bye, जय हिंद, गुड नाइट।